गाइस देखो, हमारे Android फोन्स में ना ढेर सारे फीचर्स पैक्ड होते हैं। कई बार कुछ चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं और कई बार कुछ चीजें बस ऐसे ही ड्रामे के लिए डाल देते हैं। तो आज आप इस वीडियो को आगे देखते रहिए और लाइक शेयर कर देना, बिकॉज मैं आपसे बात कर रहा हूं एक बहुत ही कमाल पावरफुल फीचर के बारे में, मतलब जिसके बिना पता नहीं हम आज तक जी कैसे रहे थे। मैं आपसे बात करने वाला हूं virtual RAM के बारे में। Namaskaar Dosto, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। यार देखो, ये जो पूरी कहानी है virtual RAM, dynamic RAM, RAM plus, RAM pro, extra RAM, पता नहीं मतलब अलग-अलग नाम से अलग-अलग ब्रांड्स इस चीज को मार्केट करते आए हैं। भाई बहुत नाइंसाफी हो रही है, बहुत गलत बात हो रही है, ये नहीं होना चाहिए। मतलब पूरा कॉन्सेप्ट ही जो है वो बदल के रख दिया है RAM का। और आज की डेट में इस तरीके से मार्केटिंग की जाती है कि जिस फोन में चार जीबी की RAM है उसको बता देते हैं आठ जीबी का RAM वाला फोन, स्टार लगा के छोटा सा विद virtual RAM. जो आठ जीबी वाला है उसको बोल देते हैं सोलह जीबी वाला फोन। मतलब ये जोड़ तोड़ के पूरा जो virtual RAM के चक्कर में मार्केटिंग का पूरा गेम चल रहा है ना सभी ब्रांड्स का, यार ये बहुत ज्यादा मिसलीडिंग है, मैं सिंपल बोलूंगा। और आप सभी को ये जानना जरूरी है कि ये virtual RAM चीज क्या होती है। मतलब you know I need to tell you, ताकि आपको पता तो चले कि भाई ये कितना फायदा और कितना नुकसान और कितने एक्चुअल में काम की चीज है। मतलब पता नहीं किसी एक ब्रांड ने तो शुरू किया था कभी, आई कांट इवन रिकॉल कि वो पहला ब्रांड कौन सा था, और उस टाइम पे शायद तीन जीबी की एक्स्ट्रा virtual RAM के तरफ से कहानी स्टार्ट हुई। तो आज तो भैया आठ जीबी तक कहानी पहुंच गई है और ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट सभी ब्रांड्स, मतलब आई थिंक पिक्सल को छोड़ के और नोकिया को छोड़ के, if I am not wrong, mostly सारे ब्रांड्स जो हैं वो इसी virtual RAM और एक्सटेंडेड RAM और एक्सपेंडेबल RAM की कहानी में लगे हैं और लोगों को मिसलीड कर रहे हैं कि भैया देखो फोन में इतनी ज्यादा RAM हो गई है। I will tell you honestly how the situation is. अब जस्ट आप एक बार के लिए अपने दिमाग में इमेजिन करो कि आपके पास में एक फोन है जहां पे एट जीबी की RAM है और वन ट्वेंटी एट जीबी की स्टोरेज है। आपको पता है जो रीड राइट की स्पीड होती है ना RAM के अंदर, रैंडम एक्सेस मेमोरी के अंदर, वो बहुत ज्यादा फास्ट होती है। मतलब, uh, it's not even comparable to आपका जो ये होता है ना यूएफएस वाली स्टोरेज या जो स्टैंडर्ड जो आप ईएमएमसी यूज करते होंगे या मतलब you know any kind of ROM that you have, उसके कंपैरिजन में RAM के अंदर रीड राइट की स्पीड बहुत ज्यादा होती है। और मैं आपको एक एग्जांपल देकर समझाऊंगा, आपको तो और अच्छे से समझ में आएगा। और उसके बाद में, अ, कंपनीज क्या कर रही है, जो आपकी स्टोरेज है, जो बहुत ही एक लो स्पीड वाली स्टोरेज आपके पास में है, उसका कुछ हिस्सा एज अ RAM यूज कर लेती है। अब यार एक तरफ तो RAM आपके पास में थी बहुत हाई स्पीड वाली, और उसके बाद में आपके पास में अभी जो RAM आई है वो आई है बहुत ही लो स्पीड। तो मतलब what's you know the advantage of this, कोई एडवांटेज नहीं है। आपको एक्सप्लेन करता हूं काम क्या होता है RAM का। मैंने बहुत पहले आई थिंक सात आठ साल पहले वीडियो में मैंने एक्सप्लेन भी किया हुआ है, प्रॉपर एग्जांपल देके, बट एक बार दोबारा आपको बताता हूँ। RAM वो मेमोरी है जो आपके फोन का प्रोसेसर है बेसिकली, आप ये समझ लो बेसिक, वो बहुत जल्दी से उसको यूटिलाइज कर सकता है रीड राइट करने के लिए, वहां से फाइल्स को पिक करने के लिए। मतलब कोई भी अगर आप प्रोसेस रन कर रहे हैं उस टाइम पे, think of RAM as this table. ये टेबल जो है ये RAM है, मैं प्रोसेसर हूं जो मैं काम कर रहा हूं इस टेबल के ऊपर बैठ के। अब जो स्टोरेज है आपकी एक सौ अट्ठाईस जीबी की, वो मान ले रूम में कहीं और किसी कोने में एक कबर्ड रखा है जहां पे शेल्फ में सारा यू नो मेरी किताबें, फाइल्स, मेरा सारा सामान है वो कबर्ड के अंदर है, वो शेल्फ के अंदर है। अब अगर मेरे को एक पर्टिकुलर फाइल पे काम करना है, आपने अगर कोई गेम रन किया तो वो जो कबर्ड के अंदर फाइल स्टोर्ड है उस गेम की परमानेंटली, वहां से वो फाइल उठ के आएगी, इस टेबल के ऊपर आ जाएगी। अब मैं और ये टेबल एकदम ऐसा टच बैठे हैं तो मैं इजीली, मतलब यू नो मेरे आराम से मैं इधर से फाइल निकाला, ये निकाला, मैं आराम से सारा काम कर सकता हूँ, आपको बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस दे दूंगा बिकॉज मेरी एक्सेसिबिलिटी यहाँ पे बढ़ गई ना। सोचो अगर मेरे को बार बार उठ के जाना पड़ेगा कबर्ड तक तो कैसे काम चलेगा, ठीक है। अब वो गेम रन करते करते आपको जरूरत पड़ गई है कि आपने क्रोम खोल लेना है, तो मैं क्या करूंगा, वो जो गेम वाली फाइल थी मैंने उसको इधर खिसका दिया, टेबल तो और जगह है अभी, मैंने क्रोम वाली फाइल्स को मंगवा लिया, मैंने उसको खोल दिया, प्रोसेसर उसका काम कर रहा है। करते करते इमेजिन जस्ट थिंक अबाउट कि भाई ये टेबल जो है ये आपकी आठ जीबी की RAM है और ऑन एवरेज आप इसके अंदर दस, बारह, पंद्रह, बीस एप्लीकेशंस को एक साथ रन कर पा रहे हैं। उस कोने में आपका गेम था, इस कोने में आपका क्रोम था, यहाँ पे आपका जो है वो कुछ और इंपॉर्टेंट आपने खोली एप्लीकेशन वो था, उधर Instagram खुला हुआ है या Twitter खुला हुआ है, आपका काम चल रहा है। अब अगर आप उनके बीच में स्विच करते हैं ना, जैसे आप ऐप स्विच करते हैं, अब क्रोम से आप चले गए मान लीजिए Twitter के ऊपर, तो मेरे को क्या करना है, क्रोम को साइड खिसकाऊंगा, Instagram को अपने पास खींच लूंगा, मेरा काम चला लूंगा। आप गए किसी और ऐप के ऊपर तो मतलब no I can easily play with these apps जो मेमोरी में है, जो फिलहाल RAM में है, वेरी इजी फॉर मी। अब virtual RAM की कहानी ये हो गई है कि इमेजिन करो कि इस टेबल के अंदर मैंने और एक्स्ट्रा, मेरे को लग रहा था कि यार टेबल छोटी पड़ रही है, आठ जीबी मेरे लिए कम पड़ रहा है, तो मैं क्या करूंगा, मैंने वो जो कबर्ड थी, वो जो शेल्फ थी, मैंने वहीं पे एक ऊपर की दो रैक्स जो है उनको एलोकेट कर दिया कि हाँ भैया वो भी RAM का काम करेंगी। बट अब सोचो प्रैक्टिकली मेरे लिए कितना ज्यादा फायदा है या नुकसान है कि मैं एक तरफ तो यहां काम कर रहा हूं और फिर मेरे को दोबारा से कबर्ड से वो फाइल लेके आनी पड़ रही है वहीं में, मतलब it makes no sense. But क्योंकि मेरे पास में भैया स्टोरेज थी तो मैं उसको टेक्निकली बोलूंगा कि नहीं, ये भी मैं एज अ RAM की तरह ही काम में ले लेता हूं, दो शेल्फ ऊपर ही खाली पड़ी हुई है। मतलब मोबाइल फोन कंपनी क्या कर रही है, eight G B plus one twenty eight G B का अगर फोन है तो ये बोलती है भैया अप टू एट जीबी की आप RAM एक्स्ट्रा जो है वो इसमें ऐड कर सकते हो। वो ऐड कहां से करोगे, virtual RAM, वो आपकी स्टोरेज जो है एक सौ अट्ठाईस जीबी, उसमें से एट जीबी की स्टोरेज को आपने डिसाइड कर लिया कि ये डेडिकेट कर दिया है आपने RAM के लिए, तो आपकी RAM अब हो गई है आठ जीबी प्लस आठ जीबी सोलह जीबी, और जो स्टोरेज है वहां से आठ जीबी समझ लो आपने हटा दिया। ये गेम चल रहा है पूरा का पूरा। और यार इट्स मतलब कंप्लीटली इलॉजिकल। उसका एक और आपको रीजन बोलता हूँ। एक तो देखो स्पीड का मैंने आपको बता दिया क्लियर एग्जांपल कि देयर इज नो कंपैरिजन यार, ये जो RAM है ना बहुत हाई स्पीड वाली मेमोरी होती है।
दूसरी चीज क्या है, जो स्टोरेज है, जो हमारे फोन के अंदर यू नो जिस तरीके से स्टोरेज बनाई जाती है, वहां पे जो हम स्टैंडर्ड स्टोरेज की बात कर रहे हैं जो आपके फोन्स में होती है ROM, मतलब अगर आपने उसको बहुत ही फ्रीक्वेंटली रीड या राइट किया तो ये उस स्टोरेज के लिए भी अच्छा नहीं है, फायदेमंद नहीं है। अगर आप दिन भर वहां पे, RAM का तो काम ही है ना कि जब जितना आप फोन यूज कर रहे हो तुरंत तुरंत सारी RAM काम में आ रही है। This is what it is, because बार बार नए ऐप्स खोल रहे हो, क्लोज कर रहे हो, सारे काम कर रहे हो। यहां पे जो आपकी स्टोरेज है वो इस चीज के लिए डिजाइंड नहीं है। वो स्टोरेज के अंदर अगर आप फ्रीक्वेंटली रीड या राइट करोगे तो you know वो आपको फायदा नहीं पहुंचाएगी, उल्टा नुकसान पहुंचाएगी। गूगल खुद ये बात बोलता है, Android की Website पे खुद पे ये लाइन नीचे लिखी हुई है, मतलब इट्स अ रियलिटी कि भाई इट्स नॉट रिकमेंडेड कि आप उस स्टोरेज को एज अ RAM की तरह यूज करो। और बुरा तब लगता है जब कंपनीज एक पंद्रह हज़ार का फोन लॉन्च करती हैं, बारह हज़ार का फोन है, जो भी एक प्राइस का फोन लॉन्च करती हैं, मान लीजिए कि चार जीबी की उसके अंदर RAM थी और तीन जीबी की एक्स्ट्रा RAM उन्होंने कर दी और वो उसको कर देंगी स्टार लगा के छोटा सा, बहुत बहुत छोटा सा सेवन जीबी RAM या एट जीबी RAM फॉर एग्जाम्पल, अगर फोर प्लस फोर हो गया है, या छह जीबी की RAM थी और छह और एक्स्ट्रा तो बारह जीबी RAM. अब जो कंज्यूमर है यार उसको पता ही नहीं चलता ना, मतलब जो एक नॉर्मल इंसान की हम बात कर लेते हैं जिसको कोई आइडिया नहीं है RAM क्या है ROM क्या है, उसको ना केवल वो नंबर दिख जाता है कि भैया दस बड़ा है कि बारह बड़ा है। अब वो जब दुकान में जाता है कोई फोन लेने के लिए, अब आप सोचो कि एक तरफ उसको एक फोन मिल रहा है जहां पे एट जीबी RAM लिखी हुई है, जो उसके अंदर एक्चुअल में एट जीबी RAM है, और उसको दूसरी तरफ एक फोन मिल रहा है जहां पे लिखा हुआ है बारह जीबी RAM, क्योंकि वो सिक्स प्लस सिक्स है, टेक्निकली उसकी RAM छह जीबी है और दूसरे वाले की आठ जीबी है, बट क्योंकि वो एक्स्ट्रा छह जोड़ लिया उधर दिख रहा है बारह जीबी। और एट टाइम्स जो शॉपकीपर है वो भैया उसको थोड़ा मिसगाइड करते हैं, देखो इसके अंदर तो बारह जीबी वाला ही ज्यादा बढ़िया है। मतलब वो ऐसे मार्केट करते हैं कि समझ नहीं आता भैया virtual RAM या इसको डायनामिक बोले, एक्सपेंडेड RAM, ExtendedRAM, जो भी लोगों को लगता है भैया ज्यादा RAM है, ज्यादा जीबी उधर दिखा रहा है तो ये वाला फोन अच्छा होगा। हमको रियलिटी समझनी चाहिए कि नंबर वन भैया कहां जाके ब्रेक लगाओगे यार, मतलब छह आठ जीबी RAM बहुत होती है ना, यूज कर लेते हैं ना नॉर्मली हम फोन्स को, कितना आपको उसमें अपना बनना है, पूरा सारा इसरो का काम कर रहे हैं आपके फोन के अंदर कि भैया आपको चाहिए इतनी हाई एंड सारी चीजें। और दूसरी बात, इट्स प्रैक्टिकली अगेन अगर आपने वो एक्स्ट्रा डायनेमिक RAM जोड़ भी लिया तो आपकी कोई स्पीड में इजाफा नहीं होगा। बस ये समझ लो कि आप दो चार ऐप्स थोड़ी और बैकग्राउंड में खुली छोड़ पाओगे, लेकिन परफॉर्मेंस आपके फोन की आपको वो नहीं मिलेगी जो आपको एक एक्चुअल RAM से मिल सकती है। और तीसरी बात, वो आपकी स्टोरेज के लिए भी हेल्दी नहीं है। तो मतलब ऑल अक्रॉस मैं तो बोलूंगा कि इट्स ऑफ नो यूज यार, और आपको समझनी चाहिए इस बात को। और मैं बोलूंगा सारे brands को कि भाई प्लीज अगर ये फीचर दे भी रहे हो ना, इट्स ऑल फाइन, प्लीज दे दो, कोई दिक्कत नहीं है। इसको डब्बे पे छापना बंद करो, इसको आ, मतलब मार्केटिंग के लिए यूज करना बंद करो, इसको वो मैसेजिंग के लिए जो है वो डायनेमिक RAM, डायनेमिक RAM और ये बोल बोल के इसको बंद करो, बिकॉज आपको देना है दे दो सॉफ्टवेयर के अंदर, क्या दिक्कत है। हम तो पता नहीं कब से पुराने विंडोज के टाइम से extra RAM, extra you know pen drive को RAM बनाते हुए आए हैं यार, बहुत पहले से विंडोज में ऑप्शंस हुआ करते थे। तो ऐसा जिसको करना होगा वो कर लेगा अगर आपने ऑप्शन दिया, लेकिन उसको कम से कम मार्केटिंग में तो काम में मत लो। गाइस आप बताओ आपको वीडियो कैसा लगा, लाइक शेयर करते हुए, नीचे कमेंट करते हुए अपने मन की बातें बताना मत भूलना। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।